हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है EDUCATIONBITE पर। मैं आज आपके जो Science का पेपर है उसके 2016 से लेकर 22 तक के सभी एमसीक्यू क्वेश्चंस कराने जा रही हूँ। फटाफट से शुरू कर दें। पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से एसिटिलीन का रासायनिक सूत्र है C H four, C two H six, C two H four या सी टू एच टू। तो एसिटिलीन का जो रासायनिक सूत्र है वो है सी टू एच टू। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर मैं आपको दो तीन आंसर और बता देती हूँ। सी एच फोर होता है मैथेन का रासायनिक सूत्र, जिसको हम मार्श गैस कहते हैं। और आपसे शायद मार्श गैस का क्वेश्चन शॉर्ट में बन सकता है कि मैथेन को मार्श गैस क्यों कहते हैं, या फिर ये भी आ सकता है कि मार्श गैस का रासायनिक सूत्र लिखो। जो सी टू एच फोर है ये है आपकी एथिलीन, एथिलीन गैस, ठीक है, एथिलीन जो फलों को पकाने के काम में आती है। अगला प्रश्न है, जब वस्तु अवतल दर्पण के मुख्य फोकस व वक्रता केंद्र के बीच में रखी होती है तो प्रतिबिंब बनेगा। इस तरीके से आपका अवतल दर्पण होता है और इसमें आप कहा गया है ये मान लो फोकस है और ये आपका वक्रता केंद्र है। वस्तु कहाँ रखी गई है, यहाँ पर रखी गई है। तो जो प्रतिबिंब है वो अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में बनता है कुछ इस तरीके से, और वस्तु से बड़ा होता है। तो अब ऐसा प्रतिबिंब बन रहा है, इसका मतलब क्या है, उल्टा और वास्तविक है। तो यहाँ पर ये ऑप्शन तो सीधे सीधे गलत है। और ये वस्तु से बड़ा बनता है यहाँ पर, जैसे जैसे हम वस्तु को अंदर की तरफ खिसकाते जाएंगे, ठीक है, प्रतिबिंब हमारा क्या होता जाएगा, बड़ा होता जाएगा। और इधर लेते आएंगे तो प्रतिबिंब हमारा कैसा हो जाएगा, छोटा होता जाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखना। तो, तो जो यहाँ पर प्रतिबिंब बनेगा कैसा होगा आपका, उल्टा, वास्तविक और वस्तु से बड़ा, यानी कि आंसर रहेगा option number A. Next question है, हरित लवक रहित पौधों का समूह है, शैवाल, कवक, अनावृत बीजी या फिर उपर्युक्त सभी। तो हरित लवक रहित, रहित का मतलब है जिसमें हरित लवक नहीं होगा। शैवाल में भी होते हैं, अनावृत बीजी पौधों में भी होता है। कवक जो आपका फंगी होता है, देखा होगा फफूंद बोलते हैं जिसको, इसमें हरित लवक नहीं होता है। तो यही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी वस्तु द्वारा प्रति सेकंड किए गए कंपनों की संख्या को कहते हैं आवर्तकाल, आयाम, आवृत्ति या इनमें से कोई नहीं। प्रति सेकंड जो कंपनों की संख्या होती है वो कहलाती है आवृत्ति, ठीक है। और एक आवृत्ति या एक कंपन करने में जो समय लगता है वो कहलाता है आवर्तकाल। नेक्स्ट है, वायुदाब आरोपित करती है केवल ऊपर की दिशा में, केवल नीचे की दिशा में, चारों दिशाओं में या किसी दिशा में नहीं। तो वायुदाब है वो चारों दिशाओं में आरोपित होता है। इसके बाद आपका क्वेश्चन पेपर है 2017 का। पहला प्रश्न है, ऊष्माधारिता का मात्रक है कैलोरी प्रति डिग्री सेल्सियस, कैलोरी प्रति मीटर, जूल प्रति सेकेंड, किलोग्राम प्रति मीटर स्क्वायर। तो ऊष्माधारिता का जो मात्रक है वो है कैलोरी प्रति डिग्री सेंटीग्रेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंडुआ रोग लगता है नींबू में, आलू में, गेहूं में या लौकी में? तो जो कंडुआ रोग है ये लगता है गेहूं में। आंसर होगा option number C. Third question है, प्रतिजन निम्नलिखित रुधिर कणिका की भित्ति पर चिपकी होती हैं, प्लाज्मा, श्वेत रुधिर कणिका, प्लेटलेट्स या लाल रुधिर कणिका। तो जो प्रतिजन होते हैं, एंटीजन होते हैं, वो कहाँ चिपके होते हैं? वो श्वेत यानी कि आपके डब्ल्यू बी सी पर चिपके हुए होते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले अभिलंबवत बल को कहते हैं। एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाला बल यानी कि एफ अपॉन ए क्या कहलाता है? दाब। ये रहा दाब का सूत्र, P बराबर एफ अपॉन ए। आंसर हो जाएगा दाब। दाब का मात्रक क्या होता है? पास्कल होता है। अगर यहाँ से निकालोगे तो दाब का दूसरा मात्रक निकल आएगा। एफ का क्या होता है? न्यूटन, और ए यानी कि एरिया का मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर आपका एक मात्रक ये निकल आएगा। अगला है, चीनी उद्योग में गन्ने के रस को रंगहीन करने में प्रयुक्त करते हैं, लकड़ी का कोयला, शुगर चारकोल, जंतु चारकोल या लैम्प ब्लैक। तो इसमें हम यूज़ करते हैं जंतु चारकोल का। नेक्स्ट है 2018 का क्वेश्चन पेपर। पहला प्रश्न है आपका, घड़े में रखा पानी ठंडा हो जाता है संवहन विधि द्वारा, चलन विधि द्वारा, क्वथन विधि द्वारा या वाष्पन विधि द्वारा। तो घड़े में रखा हुआ पानी जो है वो वाष्पन विधि के द्वारा ठंडा होता है। एजुसेट क्या है? शैक्षिक समिति, शैक्षिक उपग्रह, शैक्षिक कार्यक्रम या शैक्षिक प्रबंधन। तो एजुसेट है एक शैक्षिक उपग्रह। नेक्स्ट है, पत्ती में पाया जाने वाला रंध्र स्थित होता है ऊपरी सतह पर, निचली सतह पर, डंठल पर या पर्णाधार पर। वैसे तो ये ऊपरी निचली दोनों सतह पर ही रहते हैं, पर ज़्यादा आपको मिलेंगे निचली सतह पर। तो आंसर ऑप्शन नंबर बी रहेगा। दाब अधिक होता है बैठने पर, एक पैर पर खड़े होने पर, दोनों पैरों पर खड़े होने पर या लेटने पर। तो दाब का जो सूत्र है वो क्या होता है? P बराबर एफ अपॉन ए। ए से डिवाइड कर रहे हो, ए क्या है? क्षेत्रफल है, यानी कि क्षेत्रफल जितना कम लेंगे दाब उतना ही अधिक होगा। और इन सब में आप देख पा रहे हो बैठने पर भी क्षेत्रफल अधिक मिलेगा, दोनों पैर पर खड़े होंगे तब भी क्षेत्रफल मिलेगा। इन तीनों में सबसे क्षेत्रफल कहाँ कम मिल रहा है? एक पैर पर खड़े होने पर, इसलिए आंसर हो जाएगा एक पैर पर खड़े होने पर दाब सबसे अधिक रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कार्बन नहीं पाया जाता है, रोटी, चीनी, नमक या कोयला। तो देखो रोटी में भी कार्बन मिलता है, वो तो आप सीधे सीधे देख ही पाते हो। चीनी का सूत्र ही है आपका C twelve H twenty two O eleven ही तो होता है ना। कार्बन इसमें मौजूद है, कार्बनिक यौगिक दिख ही रहा है। कोयला सीधे सीधे कार्बन का अपर रूप ही है। तो आपका देखो इन तीनों में ही कार्बन मिलेगा, किसमें नहीं मिलेगा? नमक में। और नमक का सूत्र क्या होता है? एन ए सी एल। ठीक है, दो तीन सूत्र याद रखना, नमक का, खाने के सोडे का और आपका धावन सोडा का। फटाफट से खाने के सोडा और धावन सोडा दोनों का ही सूत्र मुझे कमेंट में लिख करके बताओ।
अगला आपका है क्वेश्चन पेपर 2019 का, हरित लवक पाया जाता है जंतु कोशिका में, कवक में, विषाणु में, वनस्पति कोशिका में। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और मैं यहाँ पर एक चीज़ और बता दूँ, सेल वॉल, सेल वॉल भी पूछी जा सकती है। तो जो हरित लवक है यानी कि आपका क्लोरोफिल, वो किस में पाया जाता है? सिर्फ और सिर्फ वनस्पति कोशिका में। वनस्पति कोशिका मतलब पादपों में। आपने देखा है पेड़ पौधे हरे रंग के होते हैं ना, तो पादपों में ही ये पाया जाता है। ऐसे ही आपकी कोशा भित्ति या कोशिका भित्ति या फिर इसको सेल वॉल बोल सकते हो, ये किस में पाई जाती है? ये सिर्फ और सिर्फ पादप कोशिका में ही पाई जाती है। टेलीफोन का आविष्कार किया था ग्राहम बेल ने, न्यूटन ने, आर्किमिडीज ने, सैमुअल मोर्स ने, तो ये किया गया है ग्राहम बेल के द्वारा। कार्बन का क्रिस्टलीय रूप है, क्रिस्टलीय, ध्यान रखना, क्रिस्टलीय अक्रिस्टलीय दोनों आपसे पूछ सकते हैं, वो क्वेश्चन को सही से पढ़ना इसीलिए। काजल, जंतु चारकोल, कोयला, हीरा, तो देखो काजल भी रूप है लेकिन क्रिस्टलीय रूप की बात करी थी इसलिए वो रहेगा हीरा। ये बाकी के तीन अक्रिस्टलीय रूप हैं। द्रव के गैस में बदलने की क्रिया को कहते हैं गलनांक, हिमांक, वाष्पीकरण या संघनन। द्रव से किस तरफ जा रहे हैं? गैस की तरफ, तो ये क्रिया कहलाएगी वाष्पीकरण। इसका उल्टा कर रहे होते हम गैस से द्रव की तरफ, यानी कि गैस से द्रव में बदलने की क्रिया, तो वो कहलाती है संघनन। ठीक है, हिमांक क्या होता है? तो एक ऐसा पॉइंट होता है जिस पर जो द्रव है वो जमने लगता है, तो द्रव से ठोस में परिवर्तित करते समय जिस ताप पर वह ठोस में परिवर्तित होता है वही कहलाता है हिमांक, और क्रिया कहलाती है हिमीकरण। गलनांक क्या होता है? तो जिस ताप पर कोई ठोस गलने लगता है या द्रव अवस्था में परिवर्तित होने लगेगा वो कहलाएगा गलनांक और क्रिया कहलाएगी गलन। नेक्स्ट है, चना मटर की जड़ों में की गांठों में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? तो चना मटर की जड़ों में जो जीवाणु पाया जाता है उसका नाम है राइजोबियम। नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करता है ये। अगला प्रश्न पत्र है 2022 का। पहला क्वेश्चन है, पृथ्वी प्रत्येक वस्तु को अपनी ओर खींचती है, यह बताया अल्बर्ट आइंस्टाइन ने, सीवी रमन ने, आइजैक न्यूटन ने या एस एन बोस ने। तो न्यूटन के नियम है, न्यूटन ने बताया था कि कोई भी चीज़ क्या है अगर ऊपर की तरफ फेंकते तो नीचे क्यों आ रही है, क्योंकि पृथ्वी जो है अपने केंद्र की तरफ एक बल लगा रही है, गुरुत्वाकर्षण बल, जिसकी वजह से क्या होता है सभी वस्तुएं नीचे की तरफ या केंद्र की तरफ पृथ्वी उनको खींच रही है। तो आंसर रहेगा आइजैक न्यूटन। कुम्हार के चाक की गति होती है, तो देखो कुम्हार का चाक क्या है, सिर्फ एक ही अक्ष के परितः घूमता रहता है, और जब कोई वस्तु एक अक्ष के परितः घूम रही होती है तो उसकी गति कहलाती है घूर्णन गति। परिभ्रमण भी अगर आपसे पूछा जाए, अभी फर्स्ट सेमेस्टर में ही पूछा गया था, परिभ्रमण किसे कहते हैं, तो अपनी ही अक्ष पर घूमना परिभ्रमण कहलाता है। सामान्यतः वृक्ष की लंबाई होती है 0.5 मीटर से 1 मीटर, 1 मीटर से 3 मीटर, 3 मीटर से 30 मीटर या फिर 30 मीटर से अधिक। तो वृक्ष की जो लंबाई है वो होती है 3 मीटर से 30 मीटर। जनरली आपको देखने को मिलेंगे। देखो 30 मीटर से अधिक बोल दिया, इसका मतलब 30 मीटर से कम वाले आएंगे नहीं इसमें, तो ये तो गलत हो गया। इसमें 1 से 3 मीटर बोला, यानी कि 3 मीटर से ऊपर वाले कोई मिले नहीं रहे देखने को, तो ये भी गलत है आपका।
और ये तो जाहिर सी बात है ही गलत। प्रथम प्रकार के उत्तोलक का उदाहरण है सरौता, नेल कटर, सीढ़ी या हेडपम्प। तो इसका उदाहरण है आपका हेडपम्प। इसमें आलंब क्या होता है, बीच में होता है। टाइम मिले तो सिर्फ एक क्लास होगी आपकी थर्ड सॉरी सेकेंड सेमेस्टर की, उत्तोलक चैप्टर को अच्छे से देख लेना, ठीक है। मैंने आपको हर बार बोला है उत्तोलक को लेके, क्योंकि उत्तोलक आपसे पूछा जाता है। थर्ड सेमेस्टर में मैंने बस इसीलिए नहीं कराया क्योंकि मैं आपको ऑलरेडी करा चुकी थी पिछले सेमेस्टर की चीज़ें, बस आपको रिवाइज़ करनी है, इसलिए उत्तोलक पे ध्यान देना खास, वरना फिर आप कहोगे कि मैम मेरा उत्तोलक का रह गया। एक क्वेश्चन है कि जितना मैं ऑब्जर्व कर रही हूँ आपका हर बार उत्तोलक से कुछ ना कुछ या शॉर्ट में आता है या फिर वेरी शॉर्ट में या एमसीक्यू में, तो उत्तोलक को अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। तीन प्रकार के होते हैं, प्रथम, द्वितीय, तृतीय शरीर के उत्तोलक। आलंब, आयास, भार, इन्हीं के अकॉर्डिंग उनको बांटा है। एक आलंब बीच में होगा तो प्रथम का बन जाएगा, ठीक है। अवशेषी अंग होते हैं, अत्यावश्यक अंग, आवश्यक अंग, अनावश्यक अंग, इनमें से कोई नहीं। तो अवशेषी का मतलब ही क्या है, जिनकी ज़रूरत पड़ ही नहीं रही है, यानी कि अनावश्यक अंग, ठीक है। तो इस तरीके से आपके 2022 तक के जो भी थे क्वेश्चन वो मैंने कंप्लीट करा दिए हैं। चलिए मिलेंगे फिर आपकी अगली क्लास में। मैथ्स वगैरह के जो रहेंगे मैं प्रयास कर रही हूँ कि मैं आपका करा दूँ प्रीवियस ईयर, मैंने ऑलरेडी कराए थे, लेकिन रिवीजन आपका जैसे रैपिड फायर सीरीज़ नहीं हो पाई, आपको पता है कि टाइम इस वक्त बिल्कुल नहीं मिल रहा है, तो चीज़ें आप लोग समझिएगा उसको थोड़ा सा। चलिए, thanks for watching and please like share and subscribe my channel. Bye, take care.